Hi everyone, welcome back to a new video. और ये वीडियो है जॉर्जिया के बारे में, जॉर्जिया विजिट टू वर्क है, ठीक है। उसके बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में डिटेल में, और क्या-क्या यहाँ पर पोस्ट अवेलेबल हैं, कैसे आपको यहाँ पर पेमेंट करनी है, सारा कुछ इसमें जो है बात करने वाले हैं। तो इसमें आपको देखो डॉक्यूमेंट्स की बहुत ज़्यादा कुछ रिक्वायरमेंट नहीं है अगर कोई अप्लाई करना चाहता है, और कम कॉस्ट में है, सबसे बड़ी बात, ठीक। तो यहाँ पर आपको देना है पासपोर्ट और आपका एच डी डिजिटल क्वालिटी में फ़ोटो, ठीक है। तो ये आपको भेजना है विद इन फिफ्टीन डेज जो है आपको स्पॉन्सरशिप वीज़ा पे जाना है दुबई। दुबई में आपको लगभग ट्वेंटी डेज़ के अराउंड स्टे करना होगा, और वहाँ पर जो रहना खाने का खर्च होगा वो भी आपको नहीं देना है, वो फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा आपका, ठीक है। एमिरेट्स आईडी इशू होगी, और अगर आप लोगों को पता हो तो ठीक, नहीं पता है तो मैं बता देता हूँ। एमिरेट्स आईडी पे कुछ नेशनलिटीज़ होती हैं जहाँ पर आपका वीज़ा on arrival हो जाता है, तो यही रीज़न है कि आपको यहाँ पर एमिरेट्स आईडी के लिए आपका अप्लाई होगा, ठीक है। इसको आप फ्रीलांसर वीज़ा भी बोलते हो, ठीक है। इस ये इशू हो जाएगा आपको जैसे ही, फिर आपको वहाँ से फर्दर जो है मूव करना है। फूड एकोमोडेशन जो है वो आपको प्रोवाइड कंपनी ही करेगी यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद आपको जो है एमिरेट्स आईडी पे ऑन अराइवल वीज़ा मिलेगा जॉर्जिया का। फिर आपको वहाँ से निकलना है जॉर्जिया के लिए, two days stay in Georgia process, ठीक है। उसके बाद वहाँ पर आपके डॉक्यूमेंट्स बनेंगे। जॉर्जिया में क्या है कि आप जब पहुँचते हो तो वहाँ पे आप बिना डॉक्यूमेंट्स के जो है काम नहीं कर सकते, वो आपका वहाँ पर अप्लाई होगा, ठीक है। उसके बाद जब आपके डॉक्यूमेंट्स बन जाएंगे, लगभग दो दिन लग जाएंगे इस काम में, ठीक है। उसके बाद आपको जो है जॉब मिल जाएगी। अब जॉब किस किस कैटेगरी में है, एक तो हेल्पर कैटेगरी में है, कंस्ट्रक्शन वर्कर के लिए है, ठीक है। और अगर एक्सपीरियंस हो आप तो सैलरी अच्छी है, अदरवाइज कम है, ठीक है। बाइक राइडर के लिए सबसे अच्छी सैलरी है यहाँ पर, साठ सत्तर हज़ार से ऊपर ही ये लोग कमा लेते हैं। टैक्सी ड्राइवर की भी लगभग यही है, साठ सत्तर हज़ार से ऊपर, ठीक है। अब ये जो कैटेगरीज मैंने आपको बताई, ठीक है, इनमें तो है ही। उसके अलावा जब आपको जो यहाँ पर पहुँच जाता है और टीआरसी की बात करते हैं, टेम्परेरी रेजिडेंस कार्ड की, तो ये आपको मिल जाता है विद इन सिक्स मंथ, ठीक है। विद इन सिक्स मंथ जो है आपको टीआरसी कार्ड यहाँ पर मिल जाएगा। और पीआर की बात करें तो अगर आप दो साल या उससे ऊपर रह जाते हो यहाँ पर, तो आपको जो है पीआर यानी कि परमानेंट रेजिडेंसी जो है मिल जाती है, ठीक है। तो इस प्रोसेस के लिए जो भी जाना चाहता है, ठीक है, क्योंकि कम कॉस्ट में है और पेमेंट तब है जब आपका जिस हिसाब से काम होगा उस हिसाब से, ठीक है। तो जो भी करना चाहता है इस प्रोसेस को वो मुझसे कांटेक्ट कर सकता है। कांटेक्ट करने के लिए आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारे जो है मेरा इंस्टाग्राम आईडी मिल जाएगी, आ, उसके अलावा मेरा जो टेलीग्राम चैनल है, व्हाट्सएप चैनल है, व्हाट्सएप का जो नंबर है व्हाट्सएप चैट के लिए वो भी आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो आप जाकर जो है कर सकते हो बात, ठीक है। क्योंकि सर्विस चार्ज आपको भी जानना ही होगा इसमें, तो वो आप मुझसे पूछ सकते हो, ठीक। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then bye bye, take care.